नमस्कार मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल GYAN sarita रोचक जानकारी में। माता के नवरात्रे आ गए हैं। माता रानी को मनाने और उनका आशीर्वाद पाने के लिए हम सभी लोगों ने व्रत रखे हैं। व्रत के दौरान हम कुछ न कुछ फलाहार तो करते ही हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि व्रत में हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। व्रत करने से शरीर स्वस्थ रहता है। व्रत पुण्यदायी, स्फूर्तिदायक और मन को प्रसन्नता देने वाला माना गया है। लेकिन व्रत में अधिक भारी, गरिष्ठ और तला भुना नहीं खाना चाहिए। व्रत में ज़्यादा तला भुना खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। व्रत में सफ़ेद नमक ना खाएं, सिर्फ सेंधा नमक ही खाएं। अनाज से बनी हुई किसी भी चीज़ का सेवन ना करें। व्रत में लहसुन प्याज तो भूल कर भी ना खाएं। सेब, संतरा, केला, अंगूर सभी प्रकार के फलों का सेवन कर सकते हैं। गाय का दूध या पनीर खाएं, लेकिन पनीर घर पर ही शुद्ध दूध से बनाया गया हो। आलू की सब्जी, सिंघाड़े के आटे की पूड़ी, साबूदाने की खीर, खिचड़ी खा सकते हैं, लेकिन अधिक ना खाएं। जो लोग व्रत में मीठा खाते हैं उन्हें चीनी की जगह मिश्री या गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि हमारी सेहत के लिए सही है। व्रत के दौरान जिन्हें भूख ज़्यादा लगती है उन्हें मेवे खाने चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा तो फलों का ही सेवन करना चाहिए, पैक फलों का रस ना लें। माता रानी आप सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करें। व्रत रखने के लिए आप सदैव स्वस्थ बने रहें। इसी मंगल कामना के साथ जय माता दी।